दोस्तों, जैसे कि आप वीडियो के अंदर देख सकते हो, चाइना अमेरिका के बॉन्ड्स के अंदर बिकवाली कर रहा है। यानी कि चाइना के रिजर्व के अंदर जो American Bonds पड़े हैं वो धीरे धीरे चाइना कम कर रहा है। ये न्यूज के अंदर अभी आप क्लियरली देख सकते हो, चाइना की American Bonds की होल्डिंग लगभग 40% कम हो चुकी है, जो ये क्लियर इंडिकेट कर रहा है कि चाइना धीरे धीरे डी डॉलराइजेशन की तरफ बढ़ रहा है और चाइना ही वो मुख्य कंट्री है जो डी डॉलराइजेशन के ऊपर फोकस कर रही है। अभी जो आप वीडियो के अंदर देख रहे हो, ये चाइना की American Bonds की होल्डिंग का चार्ट है। आप देख सकते हो 2014 के बाद से अमेरिका के बॉन्ड्स की होल्डिंग चाइना धीरे धीरे कम कर रहा था, लेकिन अगर आप 2022 से ये चार्ट को देखते हो तो आपको पता चलेगा कि चाइना बहुत तेजी से 2022 के बाद से American Bonds की होल्डिंग कम कर रहा है। ये स्पीड को आप वीडियो के अंदर क्लियरली देख सकते हो। तो दोस्तों, अगर चाइना 2022 के बाद से American Bonds की होल्डिंग को बहुत ही स्पीड से कम कर रहा है तो वो कहां पर उसका रिजर्व बढ़ा रहा है। हम आपको हमारे वीडियो से ये लगातार दिखाते आए हैं कि चाइना गोल्ड के अंदर एक बहुत ही बड़ी खरीदारी कर रहा है और हमने आपको हमारे वीडियो से ये चार्ट तो लगातार दिखाया है। जैसे कि आप वीडियो के अंदर देख सकते हो, ये चाइना की गोल्ड की होल्डिंग्स है। आप देख सकते हो कितने स्पीड से 2022 के बाद से चाइना ने गोल्ड की खरीदारी की है। तो ये क्लियर इंडिकेट कर रहा है कि 2022 के बाद से चाइना बहुत तेजी से American Bonds को बेच रहा है और उसी स्पीड से चाइना गोल्ड को खरीद रहा है, जो गोल्ड के लिए बहुत ही पॉजिटिव है। हमने आपको ये प्रूव करके भी दिखाया है कि जब से चाइना गोल्ड की होल्डिंग लगातार बढ़ा रहा है तभी से गोल्ड की कीमतें बहुत तेजी से ऊपर जा रही है और चाइना ही वो कंट्री है जो गोल्ड की कीमतों को ड्राइव कर रहा है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि हमारा एक पेड टेलीग्राम ग्रुप भी है, जहां पर हम Gold Silver की न्यूज का एनालिसिस देते हैं। उसी तरह से डेटा के बारे में आपको इंफॉर्मेशन देते हैं, ऑपरेटर का डेटा का एनालिसिस देते हैं और अगर कोई पोजिशनल ट्रेड हो तो वो भी बताते हैं। हम इंट्राडे के अंदर ना ही कोई सजेशन देते हैं और ना ही ट्रेडिंग करवाते हैं, तो इंट्राडे के लिए हमसे ना जुड़े।
जैसे कि आप वीडियो के अंदर देख सकते हो, दो मई 2024 को जब सिल्वर के अंदर एक बड़ी गिरावट आई थी, हमने हमारे मेंबर्स को सिल्वर उसी तरह से गोल्ड के अंदर भी खरीदारी करवाई थी। दो मई तक जो सिल्वर के अंदर डाउनफॉल आया था, हमने हमारे मेंबर्स को तीन बार इंस्टॉलमेंट में खरीदारी करने बोला था। आप देख सकते हो हमारी खरीदारी का एवरेज इक्यासी हजार तीन सौ छियासठ है और आप सबको पता है सिल्वर ने इंडिया के अंदर हाई बनाया है 96,000 का। तो दोस्तों आप देख सकते हो हमने हमारे मेंबर्स को कितनी सटीक जानकारी हमारे वीडियो से दी है। लेकिन दोस्तों मैं ये भी बताना चाहूंगा कि मेरे ट्रेड गलत भी जाते हैं और जा भी सकते हैं। तो अगर कोई हमसे जुड़ना चाहता है तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर के ऊपर आप हमें मैसेज कर सकते हो। दोस्तों हमने आपको ये क्लियरली बताया है कि गोल्ड के मंथली चार्ट के ऊपर एक बहुत ही बड़ा ब्रेकआउट है और इस वजह से मुझे लगता है डेढ़ से दो साल गोल्ड के अंदर एक बहुत ही अच्छी तेजी रह सकती है। पिछले तीन महीनों में गोल्ड के अंदर एक बहुत ही अच्छी तेजी बनी है और इसीलिए मुझे लगता है कि पॉसिबल है आने वाले कुछ महीने गोल्ड कंसोलिडेट कर सकता है। दोस्तों कंसोलिडेशन का मतलब सीधा है कि गोल्ड एक रेंज के अंदर ऊपर नीचे हो सकता है। गोल्ड ने 2450 डॉलर का हाई बना लिया है। मुझे नहीं लगता गोल्ड 2450 डॉलर के ऊपर बहुत बड़ी तेजी अभी दिखा सकता है। मुझे लगता है कि गोल्ड 2450 डॉलर के ऊपर भी जा सकता है, लेकिन वो फिर से नीचे आकर कंसोलिडेट करेगा। और इसीलिए मैं आपको बता रहा हूं कि पॉसिबल है कि अगले तीन से चार महीने गोल्ड के अंदर ऊपर नीचे करके कंसोलिडेशन हो सकता है और वो समय पे आपको अपना नजरिया गिरावट पे इन्वेस्टमेंट के लिए खरीदारी का रखना चाहिए, क्योंकि मुझे लगता है डेढ़ से दो साल के अंदर गोल्ड और ऊपर भी जा सकता है। तो ये बात को कृपया ध्यान में रखें। वीडियो खत्म करने से पहले मैं आपको फिर से एक बार बताना चाहूंगा कि मैंने कभी भी मेरे वीडियो से आपको इंट्राडे की ट्रेडिंग या फिर पोजिशनल ट्रेडिंग के बारे में राय नहीं दी है। तो हमारे वीडियो को देखकर इंट्राडे ट्रेडिंग या फिर पोजिशनल ट्रेडिंग ना करें।